Hello everyone, my name is Riddhi. इस लेक्चर में हम लोग PSIR Optional Unit 7 discuss कर रहे हैं and Unit 7 is about power, concept of power है, जिसमें अलग अलग topics आ रहे हैं। तो theory of circulation of elites इस लेक्चर में हम लोग पढ़ने वाले हैं। इसमें से UPSC ने काफ़ी सारे क्वेश्चंस ऑलरेडी पूछे हैं, आपके Syllabus का पार्ट है, that is why ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए करके जाना। तो यहाँ पर आप देखोगे 7.1.8 यहाँ पर आता है theory of circulation of elites. तो पावर के अंडर जितने भी topics चल रहे हैं उसी में आता है, Concept of power के under theory of circulation of elites आता है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर आप देख सकते हो 1992 में ये क्वेश्चन आया था, comment theory of circulation of elites. तो UPSC ऑलरेडी यहाँ पर 1992 में भी पूछ चुका है, 20 नंबर का क्वेश्चन आया था, तो इंपॉर्टेंट हो जाता है। Then illustrate from contemporary Indian experience the theory of circulation of elites, 1995 का अगेन क्वेश्चन आया था theory of circulation of elites पर। और theory of circulation of elites पर बहुत ही फेमस एक थिंकर हैं परेटो, उनकी थ्योरी है theory of circulation of elite. Socio में भी अगर आप पढ़ोगे तो ये इनकी थ्योरी आप पढ़ोगे ही पढ़ोगे। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके लिए करके जाना। बहुत ही सिंपल है, बहुत ऐसा कुछ डिफ़िकल्ट नहीं है इसमें समझने वाला, बहुत सिंपल है। मैं आपको एक शॉर्ट में पहले आपको डायग्राम के थ्रू बता देती हूँ कि इसमें ये चलता कैसे है। तो यहाँ पर क्या है बेसिकली परेटो की जो थ्योरी है circulation of elites की, उसमें अलग अलग टाइप के एलीट्स होते हैं। तो यहाँ पर हम लोग समझते हैं कि यहाँ पर है circulation of elites, ठीक है। तो circulation of elites में आपके सबसे पहले दो तरीके के लोग आते हैं, एक तो होते हैं एलीट और एक होते हैं नॉन एलीट्स, ठीक है। सबसे पहले तो यही दो लोग हो गए। अब एलीट्स में भी दो तरीके के यहाँ पर circulation of elites में लोग आते हैं। एक होते हैं गवर्निंग एलीट, जिनकी वजह से डायरेक्टली गवर्नमेंट को, एडमिनिस्ट्रेशन को अफेक्ट होता है, ठीक है, डायरेक्टली इन्फ्लुएंस कर देते हैं ये। और एक होते हैं non governing elites. Non governing elites कौन से होते हैं? जो कि डायरेक्टली इन्फ्लुएंस नहीं करते हैं गवर्नमेंट को, बट इनडायरेक्टली कहीं ना कहीं से एडमिनिस्ट्रेशन को, गवर्नमेंट को इन्फ्लुएंस कर देते हैं। तो ये दो तरीके के एलीट्स यहाँ पर बात की गई है। अब इसको और सिंपल टर्म्स में पहले इंट्रोडक्शन इसका थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं कि परेटो का जो circulation of elites की थ्योरी है वो ये कही गई है कि सोशियो की थ्योरी मानी जाती है, तो सोशियोलॉजी में पढ़ोगे तो आप इसको पढ़ोगे। एंड परेटो बेसिकली ये चाहते सोचते थे कि इंडिविजुअल्स जो है वो अलग अलग एबिलिटीज़ से बॉर्न हुए हैं, सबकी अलग अलग एबिलिटीज़ होती हैं, सबके अलग अलग स्किल्स होते हैं, एप्टीट्यूड्स होते हैं, ठीक है। तो इसमें परेटो क्या कहते हैं कि हर एक सोसाइटी में सिंस अलग अलग स्किल्स हैं, एप्टीट्यूड्स हैं, तो अलग अलग क्लासेस यहाँ पर बन गई हैं, हर तरीके के लोग हैं, अलग अलग क्लासेस हैं। इसी वजह से जो पूरी सोसाइटी है, हर एक सोसाइटी हेट्रोजेनस हो जाती है, राइट। हेट्रोजेनस सोसाइटी हो गई यहाँ पर जब अलग अलग है। तो अब हेट्रोजेनिटी किसके बेस पर आती है कि आपका जो ऑर्गेनाइजेशन है या जो भी सोशल बैलेंस मेंटेन होना चाहिए, तो उस बैलेंस को मेंटेन करने के लिए क्या-क्या चीज़ें लगती हैं जिसकी वजह से हेट्रोजेनिटी आती है। आपका mental, moral, physical, cultural reasons होते हैं जिसकी वजह से ये सोशल बैलेंस बना रहता है। अलग-अलग टाइप की चीज़ें होती है, किसी का कल्चरल अलग हो, कल्चर अलग हो सकता है, किसी का अलग हो सकता है, फिजिकल रीजंस अलग हो सकते हैं, मेंटल अलग है, मॉरल अलग है। तो ये सारी अलग-अलग चीज़ें मिलकर ये सोशल बैलेंस और ऑर्गेनाइजेशन बनाई जाती है। परेटो के हिसाब से लोग जो हैं वो फिजिकली तो अनइक्वल होते ही हैं, बट इंटेलेक्चुअली और मॉरली भी अनइक्वल होते हैं। कुछ लोग थोड़े से ज़्यादा गिफ्टेड होते हैं दूसरों के कंपैरेटिवली, ठीक है। तो परेटो ये कहते हैं कि जो भी लोग ऐसे हैं एक पर्टिकुलर ग्रुपिंग में जो कि ज़्यादा केपेबल हैं, उनको एलीट कहा जाता है, वो एलीट है, ठीक है, जो बाकी लोगों से थोड़ा सा ज़्यादा केपेबल है। तो ये जो टर्म है एलीट्स, ये जो टर्म है ये क्या डिनोट करता है? एक ऐसी लोगों की क्लास जिनकी पास हाईएस्ट इंडाइसेस हैं, अपनी जो भी ब्रांच ऑफ एक्टिविटी वो कर रहे हैं उसमें हाईएस्ट इंडाइसेस जो होल्ड करते हैं वो बेसिकली एलीट्स कहलाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर एलीट का मतलब ये कहा गया है। तो अब देखते हैं कि परेटो क्या इसमें मानते थे कि एलीट के हिसाब से वो कहते थे कि जितने भी स्मॉल नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स हैं जिनका कोई भी स्फेयर ऑफ एक्टिविटी में जिन्होंने सक्सीड कर लिया है, सक्सेसफुल है, या उन्होंने एक प्रोफेशनल हायरार्की में काफ़ी अच्छा खासा पोजीशन हासिल किया है, जैसे कि आपके कुछ सक्सेसफुल बिजनेसमैन हो गए या आर्टिस्ट हैं या कुछ सक्सेसफुल राइटर्स हैं या कुछ सक्सेसफुल प्रोफेसर्स हैं, वो सब हम एलीट्स की कैटेगरी में आ जाते हैं। इसी हिसाब से उन्होंने ये दो तरीके के एलीट्स को डिवाइड किया था, गवर्निंग और नॉन गवर्निंग एलीट। इसके बारे में भी हम आगे बढ़ लेते हैं। तो यहाँ पर परेटो की जो थ्योरी ऑफ एलीट्स है उसने काफ़ी मैसिव इन्फ्लुएंस एक्सरसाइज किया था और उन्होंने काफ़ी एक्सेप्टेबल रहा था। उन्होंने कहा था कि ये जो थ्योरी है it is just the beginning of wisdom. तो वो कहते हैं कि अपने जो जितने भी उन्होंने कहा था कि वो बेसिकली जितने भी आपके कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं या फिर आपके फिज़िकल है, मॉरल है, कल्चरल रीजंस जो मैंने जस्ट अभी बताया आपको, तो ये सारे जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं उस पर उन्होंने सोनली जो फोकस किया है वो किया है इन्फीरियॉरिटी सुपीरियॉरिटी के ट्रेट्स पर और साथ में साइकोलॉजिकल टाइप के ट्रेट्स पर। वही सेम चीज़ें हैं यहाँ पर। ऑल्दो ये आप पॉइंट ध्यान में रखना कि इस पॉइंट के ऊपर आगे क्रिटिसिज्म भी किया था कुछ थिंकर्स ने उनको कि परेटो की जो थ्योरी है वो सिर्फ आ, आ, सिर्फ यही बताया हुआ है कि कुछ जो सब सक्सेसफुल हो जाते हैं लोग, सिर्फ वही लोग जो हैं वो एलीट्स कहलाते हैं, बट वहाँ पर और कोई रीजंस बताए नहीं हुए कि किस टर्म्स में सक्सेसफुल होते हैं, कि जेनेटिक भी कोई रीजंस हो सकते हैं, बायोलॉजिकल भी रीजंस हो सकते हैं, या क्या और क्या रीजंस हो सकते हैं जिसकी वजह से कोई पर्सन जो है एलीट हो जाता है। तो बहुत थिंकर्स ने ये क्रिटिसिज्म भी दिया था परेटो की थ्योरी को, बट साइड बाय साइड ये भी कहा था कि ये थ्योरी जो है एक रेवोल्यूशन की तरह है और काफ़ी बड़ा टॉपिक है, अच्छा टॉपिक है ये, ठीक है। तो यहाँ पर परेटो के हिसाब से सभी लोग इक्वल तो नहीं होते, सब अलग अलग हैं, सबकी कैपेबिलिटीज़ एबिलिटीज़ अलग है, कुछ ज़्यादा इंटेलिजेंट एफिशिएंट केपेबल हैं बाकियों से। तो इसी डिफरेंस के हिसाब से यहाँ पर एक सोशल स्ट्रैटिफिकेशन आ जाता है। तो कुछ लोग सुपीरियर क्लास से बिलोंग करते हैं by virtue of their higher qualification, किसी की क्वालिफिकेशन ज़्यादा है वो सुपीरियर क्लास में आ जाता है, ठीक है। अब आप लोग IAS बन जाओगे, आप एक सुपीरियर क्लास में एलिट्स में काउंट हो जाओगे, गवर्निंग एलिट्स में काउंट होगी इनफैक्ट, ठीक है। जो लोग नहीं बन पाए या मान लो जो लोग बिजनेस कर रहे हैं नॉन गवर्निंग एलिट्स में काउंट हो जाएंगे, है ना, वो तरीके है। तो परेटो ने बेसिकली दो तरीके के एलिट्स के बारे में बात की है, टू क्लासेस ऑफ एलिट्स। ये कौन से हैं आपके, एक गवर्निंग एक non governing elites. Governing elites में क्या है, वो लोग हैं जो कि डायरेक्टली या इनडायरेक्टली एडमिनिस्ट्रेशन से कंसर्नड है और ये लोग बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं सोसाइटी में भी और इनका काफ़ी प्रेस्टीजियस प्लेस होता है। आप लोग IAS बन जाओगे, आप लोग गवर्निंग एलीट्स में काउंट हो जाओगे। अब नॉन गवर्निंग एलीट्स होते हैं, इसमें वो लोग आते हैं जो कि डायरेक्टली एडमिनिस्ट्रेशन के साथ कनेक्ट तो नहीं होते बट इंपॉर्टेंट प्लेस होता है इनका सोसाइटी में और किसी ना किसी तरीके से ये लोग एडमिनिस्ट्रेशन को इन्फ्लुएंस भी करते हैं, ठीक है। हर एक सोसाइटी में दो मेन ग्रुप होते हैं। एक ग्रुप ये होता है जो कि काफ़ी रिच होता है, जो कि इन्फ्लुएंस भी कर सकता है गवर्नमेंट को, जो एलीट्स में आता है, ठीक है, जो बेसिकली गवर्नमेंट से कंसर्न होता है और मीन्स ऑफ प्रोडक्शन को भी कंट्रोल करता है, इसी वजह से ये रिच होता है। दूसरा होता है जो पुअर होता है और जो गवर्नड होता है, मतलब कि जो रिच एलीट लोग हैं वो उनको गवर्न करते हैं जिन लोगों को, वो पुअर और गवर्न ग्रुप होता है। अब यहाँ पर एलीट जो है उसको आ, वो नॉन एलीट भी कभी भी बन सकता है और एक नॉन एलीट एलीट भी बन सकता है। मान लो एक पर्सन जो है वो IAS बन बन जाता है पर किसी ना किसी करप्शन के केस में फंस जाता है या कोई भी ऐसी हरकत कर देता है जिसकी वजह से आ, उसको हटाना पड़ जाता है अपनी पोजीशन से, तो वो एलीट से नॉन एलीट वाले ग्रुप में आने में उसको देर नहीं लगेगी। तो एक एलीट जो है वो कभी भी नॉन एलीट भी बन सकता है और एक नॉन एलीट अगर हम लोग IAS बन जाते हैं तो हम लोग सीधा एलीट बन जाएंगे, तो एक नॉन एलीट भी एलीट बन सकता है। तो ये जो एक्सचेंज हो गया ना अलग अलग क्लासेस में, इसको सर्कुलेशन ऑफ एलीट कहते हैं। और कोई भी सोसाइटी जो है वो अपना स्टेटस को इंडेफिनेटली मेंटेन नहीं कर सकती, ठीक है। तो यहाँ पर चेंजेस जो है वो आते रहेंगे, मतलब हमेशा के लिए सोसाइटी कॉन्स्टेंटली एक ही जैसी चल रही है, यहाँ पर कोई चेंजेस ही नहीं आ रहे हैं। जो एलीट है वो एलीट ही बना हुआ है, जो नॉन एलीट है वो नॉन एलीट ही बना हुआ है, तो ऐसा कभी नहीं होता है। चेंजेस हमेशा आते रहते हैं, upward downward movement of elites ये चलता रहता है, ठीक है। तो ये चेंजेस हमेशा ऐसे आते रहेंगे जो कि हर एक क्लास को अफेक्ट करेंगे। और यहाँ पर जो गवर्निंग क्लास होती है एलीट्स की, उनका एक टेंडेंसी होती है कि वो लोग नॉन गवर्निंग क्लास जो होती है ना उसको कभी भी एलिट्स में आने की ना एंट्री देना नहीं चाहते हैं। वो चाहते हैं कि वो लोग हमेशा नॉन गवर्निंग एलिट्स, आपको, आप नॉन एलिट्स ही रहो, ठीक है, कि गवर्नमेंट का हिस्सा बनने की कोशिश मत करो। ऐसा आप बहुत बार देखोगे ऐसा होता है। तो बेसिकली ये प्रिवेंट किया जाता है कि नॉन गवर्निंग क्लास जो है वो हमारे एलिट्स में मेंबर्स ना बन जाए, ठीक है। बट ऐसा हो नहीं पाता है क्योंकि ये circulation of elites चलता ही जाता है। परेटो भी कहते हैं कि history is a graveyard of aristocracies. बहुत सारी एरिस्टोक्रेसीज आई थी बट चली तो नहीं ना, बहुत लंबे टाइम तक ज़रूर चल सकती हैं बट हमेशा के लिए तो कोई भी नहीं रही है, ठीक है। तो अब यहाँ पर बात की गई है कि up and down movement of elites जो होता है वो दो तरीके से होता है। सबसे पहले कुछ नॉन एलिट्स होते हैं जो कि बहुत अच्छा परफॉर्म कर जाते हैं, अपने मेरिट के बेसिस पे एलिट्स के लेवल पे पहुँच जाते हैं, जो सेम है आपके अगर आप यूपीएससी क्रैक करते हो तब। सेकेंडली, अगर आपका कोई रेवोल्यूशन आ गया कि पूरी की पूरी एक गवर्निंग क्लास ही गवर्नड क्लास के स्टेटस में बदल गई, ठीक है, तो एक वो चीज़ भी हो सकती है। तो दो तरीके के अप एंड डाउन मूवमेंट हो सकते हैं। बट अभी परेटो के ओपिनियन के हिसाब से चलें तो circulation of elite जो है वो बहुत ज़रूरी है अगर आपको एक हेल्दी सोशल चेंज बना के रखना है। तो ये जो स्लोइंग डाउन ऑफ ये सर्कुलेशन ऑफ इंडिविजुअल्स है, मतलब कि अगर आपकी ये एलीट की जो थ्योरी है, circulation of elites की थ्योरी है, अगर नहीं चलेगी, अगर ये पूरा सर्कुलेशन ना चले, एक्सचेंज ऑफ क्लासेस ना हो, तो यहाँ पर क्या होगा, एक ही क्लास पावर होल्ड करती रहेगी, एक क्लास पुअर ही रहेगी, ठीक है। तो, तो यहाँ पर क्या होगा कि जितने भी सुपीरियर क्वालिटी है सब्जेक्ट क्लासेस में वो चीज़ चलती ही रहेगी। तो यहाँ पर कि बैलेंस मेंटेन नहीं रहेगा। सोशल इक्विलिब्रियम के केसेस में सोशल इक्विलिब्रियम हमारा अनस्टेबल हो जाएगा और अगर थोड़ा सा भी चेंज लाए हम या फिर थोड़ा सा भी कुछ भी स्लाइटेस्ट शॉक भी आता है तो वो पूरा जो आपका सोशल इक्विलिब्रियम है वो पूरा डिस्ट्रॉय हो जाएगा। कोई भी कंकेस्ट होता है या रेवोल्यूशन आता है तो वो एक न्यू एलीट को पावर में ला सकता है और एक नया इक्विलिब्रियम भी मेंटेन करता है, ठीक है। तो वो चीज़ ज़रूरी होती है अगर आपको एक हेल्दी स्फेयर बना के रखना है तो। तो यहाँ पर बेसिकली परेटो की जो थ्योरी है circulation of elites की, इसी के बारे में बात किया हुआ है। बाकी छोटी मोटी चीज़ें हैं कि कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हो सकती हैं एलीट्स की, तो आप खुद सोचो इसमें कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हो सकती है। सबसे पहले जो इंडिविजुअल्स कहीं से भी गवर्निंग एलीट में बिलोंग नहीं कर रहे हैं, नॉन गवर्निंग एलीट से भी बिलोंग नहीं कर रहे हैं, उनको नॉन एलीट कहेंगे। ऐसे लोग, ऐसे इंडिविजुअल्स जो कि ना कि गवर्निंग एलीट से बिलोंग करते हैं और ना ही नॉन गवर्निंग एलीट से बिलोंग कर रहे हैं, तो ऐसे इंडिविजुअल्स को क्या कहेंगे? इनको कहेंगे नॉन एलीट्स। बहुत सिंपल है, ठीक है। अब जो एलीट्स की जो क्लास है वो यूनिवर्सल है, एक कॉन्टिन्यूस प्रोसेस चलता है, ठीक है। It is universal and continuous process.
थर्ड, कि एलिट्स जो हैं वो पॉलिटिकल पावर को चाहे ओवर्टली कहो चाहे कोवर्टली करो, तो इन्फ्लुएंस तो करते हैं, ठीक है। तो ये लोग manipulate, manipulate correct word, manipulate करते हैं पॉलिटिकल पावर को, ठीक है, एलिट्स। चौथा फीचर कैरेक्टरिस्टिक, एलिट्स जो है उनके पास इतनी कैपेसिटी होती है कि वो दूसरे के ऊपर सुपीरियॉरिटी इस्टेब्लिश कर लेते हैं। नेक्स्ट पॉइंट, जितने भी मेंबर्स होते हैं एलीट क्लासेस के, वो हमेशा ये ट्राई करते हैं कि नॉन एलीट्स जो है वो सोशल इकोनॉमिक पॉलिटिकल प्रोसेस जो है उसको इन्फ्लुएंस ना कर पाएँ, ठीक है। तो non entry, non entry of non elites, ये ट्राई करते हैं हमेशा एलीट क्लास। फिर जितने भी नॉन एलीट्स होते हैं वो सिर्फ उन्हीं एलीट्स की रिस्पेक्ट करते हैं जो कि अपनी अप्रोच में, अपने आउटलुक में काफ़ी लिबरल है, क्योंकि सिर्फ वो ये सोचते हैं, नॉन एलीट्स ये सोचते हैं कि सिर्फ यही इसी टाइप के एलीट्स हैं, लिबरल एलीट्स ही उनकी मदद कर सकते हैं उन अपने पास आने में या फिर एक एलीट लेवल पर जाने में। तो यहाँ पर क्या हो गया कि non elites respect elites with liberal outlook, ठीक है, एंड अप्रोच। ये सिंपल फीचर्स हैं। और जितने भी एक और आप पॉइंट यहाँ पर ऐड कर सकते हो कि ये अपवर्ड और डाउनवर्ड मूवमेंट जो हमने पढ़ी, जो, जो सर्कुलेशन है या फिर अपवर्ड डाउनवर्ड सर्कुलेशन है, सर्कुलेशन बेसिकली जो सर्कुलेशन है एलीट्स का, और जितने भी एलीट क्लास के जितने भी मेंबर्स हैं और नॉन एलीट क्लास के जितने भी मेंबर्स हैं, ये एलीट का एक टिपिकल कैरेक्टरिस्टिक्स है, ठीक है। सर्कुलेशन या अपवर्ड या डाउनवर्ड, ये, ये बेसिकली एलीट्स का कैरेक्टरिस्टिक है, टिपिकल कैरेक्टरिस्टिक माना जाता है, ठीक है। तो यही कुछ कुछ फैक्टर्स हैं, कुछ कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। परेटो के हिसाब से भी जितना भी काम किया जाता है एलीट्स के द्वारा, रोल है एलीट्स का, वो भी इन्हीं सब फैक्टर्स से इन्फ्लुएंस रहता है जो कि हर एक सोसाइटी में ऑपरेटिव रहती है। जैसे कि एक तो कांस्टेंट हो गया और दूसरा है डेरिवेशंस। तो मतलब कि आपका चेंज आना ज़रूरी है, ऑल इन ऑल ये कहा गया है। और जितना भी ये सोशल चेंज आ रहा है, एक कांस्टेंट प्रोसेस चलता है जिसमें पॉलिटिकल, आपके इकोनॉमिक फैक्टर्स हो गए, आइडियोलॉजिकल फैक्टर्स हो गए, तो वो सारी चीज़ें ये रिस्पॉन्सिबल होती हैं। तीन चीज़ें मेनली, एक आपके पॉलिटिकल फैक्टर्स, एक आपके इकोनॉमिक फैक्टर्स और एक आपके आइडियोलॉजिकल फैक्टर्स। ये सारे फैक्टर्स हैं कुछ जो रिस्पॉन्सिबल होते हैं इस पूरे कॉन्टीन्यूस प्रोसेस को चलाने के लिए। जो सोशल चेंज का जो साइकिल है, उसका जो कॉन्टीन्यूस प्रोसेस चलता हुआ आ रहा है, ये तीन फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं इस प्रोसेस को कंटिन्यू करने के लिए, ठीक है। यहाँ पर ये बात की गई है।
तो परेटो की थ्योरी में हम इतना ही डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट हम लोग कंसेप्ट ऑफ hegemony डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो इस कोर्स के लिए अगर आपको कोई भी डिटेल चाहिए तो यहाँ पर आप synopsis I S dot in website पर जा सकते हो इस कोर्स की डिटेल्स के लिए।